नमस्कार मैलीजों और आप देख रहे हैं सब्रंग समाचार जार खईन में रादनातिक हलचल तेज दिखाई पड़ रही है अमेज शाह के दौरे के कई माईने निकाले जा रहे हैं आपको बता दू कि साथ जन्वरी को अमेज शाह का कोलहान दौरा था जिसमें कोलहान के लो और अब चार फर्वरी को संथाल का दौरा देवघर में ये अमेज शाह का दौरा कई माईने इसके भी निकाले जा रहे हैं कि 2024 की चिनावी रन्निती चिनावी तैयारी चिनाव का बिगूल फूकने के लिए आ रहे हैं अमेज शाह लोग सभा सीटों की अगर बात की जाए तो 12 सीटे हैं एंडिये के पास और दो सीटे हैं यूपीये के पास चंद्र प्रकाश शौधरी आजसू की एक सीट 11 सीट बीजेबी के पास और एक जेवेम और एक कॉंग्रेस के पास कुल मिलाके 14 सीट और इन 14 सीटों पे कमल का फूल खिलाने की तैयारी चल रही है इसी तैयारी में अमेज शाह के दौरे को जोड़ा जा रहा है बता दू कि कोलहान और संथाल दोनों ही जगा बीजेबी का जो वर्चस्व है वो कम हुआ है बीजेबी कहीं न कहीं दोनों जगा पे कमजोर है और ऐसे में ये दोनों जगा काफी महत्पून है अमेज शाह के दौरे के बाद 24 के चुनाव में पूरे तरीके से बीजेबी को इसमें कुछ ना कुछ बढ़त दिखाई पड़ेगी क्योंकि अगर 24 में कमल का फूल शारकन में खिलाना है तो इन दोनों जगा पे बीजेबी को अपना वर्चस्व बनाना पड़ेगा अभी ये जेबेम का गड़ है और ऐसे में बहुती मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा बीजेबी को अगर इस ऑपरेशन कोलहान और संथाल में अमेच शाह काम्याब होते हैं तो बीजेबी को 2024 में चुनाव में बढ़त मिलेगी अखमल का फूल खिलाने में आसारी होगी तो वहीं दूसरी तरह जेबेम पार्टी पूरे तरीके से आदिवासी काड़ खेलने को तयार है आदिवासी काड़ इस तरीके से कि जार्खन की जनता के बीच जार्खन की एहम मुद्दों को लेकरके जाने की कवायत जा रही है औ 1932 का मामला उठा करके जनता के बीच जाने की कवायद वहीं आदिवासी वोटर्स को अपनी ओर करने की कवायद मतलब पूरे तरीके से यह संग्राम देख आए सुनते हैं इन अमेज शा के दौरे पे क्या कहना है कॉंग्रेस का किस रूप में देखती है कॉंग्रेस अमेज श संधाल दौरा आमेज शाका इसे एक कॉंग्रेस किस रूप में देखती है जानते हैं संधाल दौरा हो रहा है कुल्हान और अब संधाल आमेज शाका कही न कहीं दिखाई पड़ रहा है कि 24 की तैयारी कि देखे वह देश के ग्रिह मंत्री हैं वह किसी भी राज्य में आने क लिए वह सोतंत्र हैं और इसी करी में वह जारकंट भी आये हैं और फिर आ रहे हैं इसके पुर्व में भी वह चैवासा आये थे अपनी सभा में खाली कुर्सियां गिन रहे थे अमीज साजी तो संधाल में फिर वह अपनी सभा में खाली कुर्सियां गिनेंगे जनता तो भारती जनता पार्टी को पूरी तरह एक सिरे से नकारने का काम किया है आप देखें कि आम बजट में भी महंगाई कैसे कम हो लोगों को गैस सलेंडर कैसे 700 रुपे में मिले बेरोजगारी कैसे खतम हो देश की अर्थ व्यवस्था कैसे मजबूत हो इस पर तो कोई नहीं है सिर्फ जुमला है सर्यंत्र है तो यह हिंदुस्तान राज की जनता काफी संबेदन सील है और हमें लगता है कि इस बार यही आम बजट भारती जनता पार्टी के ताबुत में आकरी किल साबित होगी मतलब संथाल का जो दौरा है उसे किस रूप में देखा जा रहा यह उनका विजे संकल्प रेली है लेकिन राज की जनता ने उस विजे संकल्प रेली को संकल्प ले लिया है कि हम इसको हार की संकल्प रेली बना के रगेंगे अब यह राज की जनता का संकल्प है राज की जनता यह नहीं चाहती है कि भारतिये जनता पार्टी की सरकार 2024 मे केंदर में फिर बैटे ताकि हमारे बच्चे भूके मरें हमारे बेटे सिक्षा से बंचित हो नौकरी से बंचित हो तो यह अवाम नहीं चाहती है और लोकतंत्र में अवाम ही मालिक होती है तो जब मालिक ने यह फैसला ले लिया है कि भारती जनता पाटी के अप्छल प्रवगंडा में हम नहीं फसने वाले हैं तो अब चाहें अमित्साजी आ जाए या देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी आ जाए दुग्गी पे दुग्यों यहों सत्ते पे सत्ता कोई फरक नहीं अलबत्ता कोई फरक नहीं है हमें कॉंग्रेस का इधर कहना है कि जिस तरीके से चायबासा में खाली कुरसियां गिंती हुई दिखाई पड़ी बीजेपी को इसी तरीके से संथाल में भी दिखाई पड़ेगा लेकिन क्या सच्छ मुच यह ओपरेशन संथाल सफल हो पाएगा यह आने वाला वक्त ही कि यह सुनते हैं क्या कुछ कहना है बीजेपी का किस रूप में देख रही है अमेच शा के संथाल दौरे को बीजेपी प्रतुल जी कुलहान के बाद संथाल अमेच शा का दौरा क्या इसे 2024 के चनाव की नीव मानी जाए देखे क्या अब राजनेतिक दल के बड़े नेताओ को दौरा लेने में भी परिशानी हो रही है अब तो मानी है मुख्यमंत्री जी के पार्टी के नेता जिस तरीके से अमित्शा जी के दौरे को लेकर टिका टिपनी कर रहे हैं ये क्या बात हो गई साहब हरे एक दल के नेताओं को देश में कहीं भी जाने की इजादातर वो तो ग्रे मंत्री हैं और जितना बेहतर काम हुआ है ऑपरेशन ऑक्टूपस के जरीए बुड़ा पहार के कबजे का वापस सैने बलो के दोरा सुरक्षा बलो के दोरा तो अमित्शा जी का जब कोलहान आगमन हुआ तो उसी तरीके से जारकन मुक्ती मूर्चा पधावास थी देंकि हमारा मानना है कि जो हमारे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को दोहजार चौपस में फिर से प्रधान मंत्री बनाने की हमारी मुहीम है उसमें जारकन का एक एहम योगदान होगा पिछली बार तो हम लोगों ने बारा सीटे दी ते इस बार चौदा शूने का लक देवगर से संथाल विजय की हूँकार पहले कोलहान का दौरा और अब संथाल का दौरा अमेचश्या जी के दौरा दो दौरे एक साज जन्वरी को DJP ने साथ तोर में कहा कि हम चुनावी मैदान में उतरने की कवायत पर चुके हैं पूरे तरीके से जारखंज में जो लोग सभाकी 14 सीटे हैं अभी बीजे अंडिये 12 सीटों पे हैं एक जेमें पे हैं और साथी साथ एक पॉंग्रेस पे हैं और ऐसे पे पूरे 14 शुन्ने का मुकावला करने की तैयारी है बीजेवी की तरफ से अगर ऑपरेशन संथाल में क्रीमटरी अमिजशा सफल होते है तो पूरे तरीके से चुनावी मैदान में बीजेवी अपने दाओ पेच लगा सकती है और अगर इसमें विफलता मिली तो कहीं न कहीं बीजेवी की जो हालत संथाल और कोल्हान में है वो पूरे राज्य में सबसे पूरी ताकत दीब और जोटी जोकने के लिए तैयार है जारकन की जंता।